कि शैनन का एक ही में इसको चार्जिंग बोल्टेजिन नहीं बंन रहे है तो इसको ने पूरा रिपेर किया में कैनन्स के का यह मोन था तो प्हले यूज होते थे क्याipरें तो इस पर आमने क्या क्या मैं जाने आपको दिखातां हूं देखिए चार्जिंग बोल्टे जाने लगे इसके बैटरी चार्ज हो रही है और इस में क्या प्रॉब्लम थी आपको बताता हूं इसमें जो एक तो आप कहीं भी जाएं जाने से पहले सुझ समझ दें की रेट क्या चाहिए कैसा चाहिए तो अब इस पीए चेंज की और यह पूरी तरह से बैटरी को क्या करने लगा चार्ज करने लगा यह यह आई सी प्रॉब्लम कर रही थी इसके लावा इसको जब हमने बदला इस इसी को तो इसमें एक और प्रॉब्लम थी वह मैं आपको दिखाता हूं आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो क्यापसिटर लगें देखिए देखिए आप यहां पर ठीक है यहां पर क्या था यह जो क्यापसिटर सिरीज में लगे हुए थे इनमें से अधियरे मोस समय हैं एक चार्जिंग को चालू किया और चार्जिंग वोल्टेज जो थे वो प्रॉपर तरीके सandler चलने के लिए परफ्में तो समझ में चर्जिंग बना दिया 15-20 में रेड़ी हुआ समझ में विकास कैसे प्रब्लम ट्रेस की क्लिया रहे हैं किते की देख रहे थे यारे यह आपका Canon का camera था और इस camera को हमने क्या किया रेडी किया है और आपको किसी भी तरह की repairing करानी हो courses करने हो जो भी commitment होगा 45 दिन 30 दिन पूरा होगा जब तक पूरा नहीं होगा तब तक हम आपके साथ है lifetime support देते हैं 100% practical कराना 100% hardware software सारा कुछ कराना दीखिए Canon का इसमें बैटरी भी लगी हुई है और यह पूरी तरह से ready हुआ चलने के लिए इसमें किसी भी तरह कि आप कोई problem नहीं है thanks for the